प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। नेफ्थिन्स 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 नामक पौधा इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और भारत के मेघालय में पाया जाता है। अब देखिए, यह पौधे कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का शिकार करता है। यह पौधे लंबे घड़े जैसे दिखते हैं जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है और इसमें से खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े इस मकोड़े इसके अंदर आकर फंस जाते हैं, अंदर फंस जाते हैं। नेपेंथीस पौधे के घटपर्णी पौधा भी कहा जाता है। अन्य कीटभक्षी पौधे जैसे ड्रोसेरा है या सनड्यूज है, डायोनिया है, सेरोसेनिया है, यूट्रिकुलेरिया है। ठीक है, अब देखिए घटपर्णी पौधा पूछ लेगा, नेपेंथीज नामक पौधा कहाँ पे पाया जाता है, तो भारत में कहाँ पाया जाता है, तो मेघालय में। बाहर पूछेगा तो इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया में बताइएगा। यह पौधा कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का क्या करता है, शिकार करता है, उसमें बंद ट्रैप कर लेगा उसमें और उसको धीरे धीरे मार देता है। यह पौधे लंबे घड़े जैसे दिखते हैं जिसके ऊपर पत्ती का एक ढक्कन होता है। देखिए एक ढक्कन होता है जिसको क्या करेगा, बंद कर लेगा। इसमें से खुशबू निकलती है जिससे कीड़े मकोड़े छोटे जीव इसमें आकर्षित होकर आके फंस जाते हैं और ये क्या करेगा, ढक्कन को गिरा के बंद कर लेता है और धीरे धीरे वो जो कीड़े मकोड़े होंगे मर जाते हैं। ये है क्रेटोन पौधा, क्रोटोन प्लांट बोलते हैं। अब देखिए क्रोटोन पौधे जमीन के बारे में उनकी दशा को देखिए, क्रोटोन पौधे जमीन के बारे में उसकी दशा को बता देता है, यानी सिग्नल दे देता है कि क्रोटोन पौधे की जड़ जमीन में ज़्यादा गहरी नहीं जाती है। जब मिट्टी सूखने लगती है तो इस पौधे की पत्तियां सूखने लगती हैं और झड़ने लगती हैं, जिससे मिट्टी का पत, का पता चल जाता है कि मिट्टी सूख रही है, तो यह एक प्रकार का सिग्नल देता है। देखिए तो ये क्या करता है, टॉप सॉइल मतलब सबसे ऊपर वाली लेयर पे, मिट्टी के सबसे ऊपर वाली लेयर पे ये उगता है। और ये क्या सूचक है कि मिट्टी गीली है या नमी है या नहीं है, ठीक है, मिट्टी सूख रही है या नहीं है उसका, क्योंकि अगर ये नमी नहीं रहेगा तो ये क्या होता है, सबसे पहले ये सूख जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं ये पौधे। रेगिस्तानी ओक, ऑस्ट्रेलिया में रेगिस्तानी ओक पेड़ पाया जाता है जिसकी ऊंचाई ग्यारह से बारह फीट होती है और इसकी पत्तियां बहुत कम होती हैं। इसकी जड़ें जमीन जमीन के अंदर 250 से 300 फीट तक जाती हैं। जब तक पानी तक ना पहुंच जाए तो यह पानी के पेड़ के तने में जमा होता है जाए, यह पानी पेड़ के तने में जमा होता है। जब कभी इस इलाके में पानी नहीं होता या पानी की कमी पड़ जाती है तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला पाइप डालकर पानी निकाल लेते हैं। तो देखिए पूछ देगा रेगिस्तानी ओक कहाँ पे पाया जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया में। अब वो ठीक है, रेगिस्तानी ओक कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में। बोल देगा रेगिस्तानी ओक पेड़ पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में कौन सा पेड़ पाया जाता है ये भी पूछ देगा, तो रेगिस्तानी ओक, जिसकी हाइट कितनी होती है? ग्यारह से बारह फीट होती है। इसकी जड़ें जमीन के अंदर कितने फीट तक होती हैं? दो सौ पचास से तीन सौ फीट तक होती हैं। बरगद, वेनियान, वेनियान क्या हो जाएगा? बरगद। बरगद के पेड़ की लटकन उसकी देखिए, बरगद पे लटका लटका रहता है। गाँव, हर गांव में एक बरगद का पेड़ जरूर लगभग होता है, विशाल सा बड़ा सा, ठीक है। सब लोग जरूर, गांव में नहीं होगा तो दो चार गांव में तो एक दो मिल ही जाते हैं। बरगद के पेड़ की लटकन इनकी जड़ें होती हैं, टहनियों से निकली होती हैं, बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। यह जड़ें मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती हैं, ठीक है, मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती हैं। चलिए, मगरमच्छ के छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं लेकिन आसानी से दिखाई नहीं देते। तो ये पूछ लेगा छोटे छोटे छेद वाले कान किस जीव के होते हैं, किस जानवर मतलब किसके होते हैं जो आसानी से दिखाई नहीं देते हैं, तो क्रोकोडाइल हो जाएगा, मगरमच्छ का हो जाएगा। छिपकली के भी छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं, किसके छोटे, छिपकली के भी छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं छिपकली के। मछलियां खतरों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली की तरंगों से देती हैं। खतरों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली के तरंगों से कौन देता है? तो मछलियां देती हैं। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ निकालकर और एक दूसरे से बात करती है। पूछ देगा कौन सा ऐसा जीव है जो अलग अलग तरह की आवाज़ निकालता है और एक दूसरे से बातें करता है? डॉल्फिन। अब देखिए, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, दांतों से काटने और कुतरने के कारण इसके दांत घिस जाते हैं। तो बोल देगा सबसे जल्दी किसके दांत घिस जाते हैं? तो गिलहरी के, काटने और कुतरने के कारण, ठीक है। तो एक बार और देख लेते हैं। मगरमच्छ के छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं लेकिन आसानी से दिखाई नहीं देते। छिपकली, छिपकली के भी छोटे छोटे छेद जैसे कान होते हैं। मछलियां तरंगों की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। डॉल्फिन, डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ निकालकर एक दूसरे से बातें करती है। गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, दांतों को काटने और कुतरने के कारण इनके दांत घिस जाते हैं। चलिए, बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं जो मांस को फाड़ने और काटने का काम करते हैं। बिल्ली के दांत कैसे होते हैं? नुकीले और मांस को फाड़ने और काटने का काम करते हैं। गाय, गाय के आगे के दांत पत्तों को काटने के लिए होते हैं और पीछे के दांत चपटे और बड़े होते हैं जो घास चबाने के लिए होते हैं। तो गाय के आगे के दांत कैसे होते हैं? पत्तों को काटने के लिए होते हैं और पीछे के दांत चपटे होते हैं और बड़े होते हैं जो घास को चबाने के लिए होते हैं।